नमस्कार मारा वाला दर्शक मित्रों देश विदेश में रहता दरेक मारा दर्शक मित्रों ने डॉक्टर सरत सोनीना हर हर महा देव मित्रों आधना वीडियो मा हूँ तमने जो तमें सियाला मा लिली हर दर्शक मित्रों आधना वीडियों नुशेवन करता हो तो आ वीडियों तमारा माटे खास छे तमें आ वीडियों छल्ले सुधी जोजो आ वीडियो मा हुँ तमने लिली हर्दर खावाना अउस्सदिय गोणो तेना फाइदा अने केवा केवा व्यक्ति ये लिली हर्दर नुँ सेवन न करवू जोई ये एनी हुँ तमने खास माहिती आप पानो चुँ तो मित्रो अत्यारे स्रियाडानी सरुवात थाई गई छे थंडी चालू थाई गई छे अने साथे साथे लिली हर्दर नुपन बजार मा आगमन थाई गई उछे तमने लोकोंने ख्याल अशे के बजार मा बे प्रकारनी लिली हर्दर मले छे एक छे पीडी अने बीजी छे सफेद जे सफेद होई छे एने आपड़े आमबा हर्दर तरीके पण आपड़े ओड़ता होई ये छे बन्ने जे लिली हर्दर छे एनी अंदर जे अउसदिय गुणों छे ने ये बन्ने एक सर्खाच छे पण सुकी हर्दर करता लिली हर्दर अती सई गुणकारी छे इतले मित्रों करकरती ठंडी मा लिली हर्दर खावाना इतला बदा फाइदा छे तमे तेने सलार तरीके पण खाई सको छो अत्यारे तो लोकों लिली हर्दर नुँ साख पण बनावे छे अमारी बाजू अत्यारे घीनी अंदर लीली हर्दर नुझे साख बनावे छे ए साख एकदम टेस्टी होये छे हवे मित्रों हुँ तमने एना फाइदा विशे वाद करीज तो फाइदा विशे वाद करता पहला हर्दन नी अंदर इवा कया कया अउसद्य गुणों छे एनी हुँ तमने वाद करू तो हर्दन नी अंदर एंटी ओक्सिडन्ट एंटी वाइरल एंटी बेक्टेरियल एंटी फंगल एंटी कार्सिनोजेनिक अन्ने एंटी इंफ्लामेंटरी अटली बधी प्रोपर्टियों अंदर रहेली छे अटला बदा एना गुण छे हवे आ बदा गुण ने आपड़े नो उप्यूग कया कया रोगों मा थाए छे तो एनी हुँ तमने वाद करिश तो मित्रों तमने वाद करी के हर्दर नी अंदर एंटी ओक्सिडन्ट पटी क्याम छे ? कारण के हड़ु अंदर एक तत्व रहेलू छे अनने तत्व नो नाम छे करक्यू मिन ए तत्व इटलू बदू फाइदाकारक छे के अपड़ा सरीर ने जयरी तत्व थी बचावे छे इटले के आपड़े बार जईए त्यारे आपड़ा सरीद्नी अंदर फ्री रेडिकल्स ना नुक्सान थी आपणने बचावानू काम करे छे अन्ने एना थी आपड़े कैंसर, आर्थराइटीस, अल्जाइमर, जीवा रोगोसा में आपणने रक्षन मले छे हड़दर आपनी चामड़ी माटे पन बेश्ट छे, तमने ख्याल असे के ए आपनी चामड़ीनू गलोव दारे छे तथा एनी अंदर एन्टी एजिंग प्रोपर्टी छे, एले के आपड़ा व्रुद्धा अवस्ताने पाछू धकेलवामा काम करे छे आपना चामड़ीनी कर्चलियोंने दूर करे छे, अने एने डेमेश थता एने बचावे छे हवे आपड़े वाद करे के लीली हरदर ए आपड़ा सरीननी अंदर रोग प्रतिकारक शक्ती वधारवानू काम करे छे ए खईये एटले आपड़ा सरीननी अंदर खुबज रोग प्रतिकारक शक्ती वधे छे जेना लिदे आपनने बार्थी कोई पन इनफेक्षन आपड़ा सरीर मा आवी सकतो नथी अने खास करिने अत्यारे सियाडाना सीजन मा गड़ानी इनफेक्षन बहुत जोवा मड़ती होई छे तो गड़ाना इनफेक्षन मा लिली हर्दर न उप्योग खुबज फाइदाकारक साबित थायो छे मित्रो संसो जनोए साबित करियो छे के लिली हर्दर नी अंदर लिपो पॉली सेच्चुराइड नामनू तत्व छे जे तत्व आपड़ा सरीर मा आपड़ी इम्यून सिस्टम ने खुबज मजबूत करे छे जे खराब बेक्टेरिया छे जे रोग कारक बेक्टेरिया छे एने आपड़ा सरीर मा थी दूर करवा माटे एक काम करे छे जेना लिदे ए आपणे खईये तो आपणा सरीर्णी रोग प्रतिकारक सकती ना लिदे आपने सियाडामा अलग अलग बीमार्यों थी आपने रक्षन मले छे तथा तेनी अंदर एंटी फंगल पन गुण अवा थी जे फंगल ना इनफेक्षन नो जे खत्रों छे ए पन आपणे बचावे छे वित्रों इंगलेंड मा ताजे तर्माज एक संसोधन थायू छे अने एनी अंदर जे करक्यूमिन नामनू तत्व छे ने ए इसो फेजल एलेके अन नडिनू कैंसर ना जे कोस छे एने नास करवा माटे खुबज फाइदाकारक साबित थायू छे इतले के कैंसर ना कोस ने पन करक्यूमिन नामनू तत्व जे हड़दर नी अंदर छे एक कैंसर ना कोस ने नास करवा माँ पन फाइदाकारक साबित थायू छे मित्रो हड़दन नी अंदर खुबज मात्रामा आयरन जोवा मले छे जे आपड़ा सरीर मा लोईनी अंदर हिमोगलोबिन नी टकावारी वधारवानू काम करे छे जे लाल रक्तकणो ना उत्पादन मा वधारो करे छे अने ए लाल रक्तकणो थिमोगलोबिन ए सु काम करे छे तो ए आपड़ा सरीर मा अंगे अंग मा ओक्सीजन पोचाडवानू काम करे छे अने जे खुबज जरूरी छे मित्रो तमने किदू ए प्रमाने लीली हड़दर मा घणा बदा तत्वो छे एमा एक तत्व छे पोटिश्यम जे अपना हाई बीपी छे जेने हाई बलड प्रेसर नो प्रोब्लम छे अने जेने हाट ना रोगो छे एनी अंदर एक खुबज फाइदाकारक साबित थायुँचे हाई बलड प्रेसर ने पन कंट्रोल मा राखवा माटे ए फाइदाकारक साबित थायुचे मित्रो जे लोको ने पाचन नी समस्या रहती हो जे लोको ने अपचो थतो हो है कबज यातनो प्रोब्लम हो है ए लोको जो लीली हरदर नो शेवन करे तो एनी अंदर डाइटरी फाइबर आवे छे जे पाचन सकती ने खुबज मजबूत करे छे अने अपचो अने कबज यातनी समस्या दूर करे छे मित्रो एक खास वस्तु अगरत्य नो काम लीली हरदर करे छे तो ए आपणा लोईने सुद्ध करवा नो काम करे छे मित्रो आपड़ा लोईने सुद्ध जेने कईये छे के बलड प्यूरिफिकेशन नो काम करे छे जे आपड़ा सरीर मा रहला टॉक्सीन यलेके जे जेहरी तत्वों छे एने दूर करवानू काम करे छे मित्रो डायाबीटिस मा पण लिली हरदर नु सेवन बेश्ट छे ते बलड सुगर ने कंट्रोल करवा मा मदद करे छे पण तमारे एना माटे डौक्टर नी सला लेवी आवश्चक छे एटले तमारे जो डायाबीटिस नो प्रोब्लेम हो तो तमे डौक्टर नी सला लेवी नेज तमारे हरदर नु सेवन करवानू रह से मित्रो तमने कीदू ये प्रमाणे जो लिली हरदर नी छाल उतार देवानी छे एना जीना जीना टुकडा करवाना छे अने एनी अंदर मिठ्टू अने लिम्बू नाकीने पन जी खावानी मजा आवे छे मित्रो अने एने पन तमे जो काचनी बढ़नी मा भरी अने तमे लांबो समय पन एनने साचवी सको चो एटले एवी रिते पन तमें एने खाई सको छो लिम्बू अने मिठ्टू नाखिने हवे जहने ग्यस नी समस्या होए ये मित्रों ने जो लांबा समय सुधी जो लिली हड़ दननू सेवन करवा मावे तो ग्यस नी समस्या जे लोकों ने होई छे एमा पन एमने फाईदो थाय छे हवे मित्रों वाद करव तो जे लोकों ने सांधानों दुखावो छे तो सांधाना दुखावा माँ पन लिली हड़ दर फाईदाकारक साबीत थाय छे लिली हड़ शरीर माँ कोई पन जेगिया है सोजो वाईने तो पन एने मटाडवा माटे फाइदाकारक छे अने जिये लोकोंने घा थए होई ए घा ने रूज लावा माटे पन लिली हडदर ए फाइदाकारक रिते साबित थईू छे बिजी वाद करू तो एलर्जी जे लोकोंने वधारे एलर्जी रहती होई ए लोकोंने पन लिली हडदर नी अंदर जे करक्यू मिन नामनू तत्व छे ए एनी अंदर फाइदाकारक शाबित थईू छे अवे तमने वाद करी ए प्रमाने हडदर लोई ने सुद्ध करवानू काम करे छे जे जिग्याए घा वाग्यो ओए अथवा लोई वैतू ओए तो पन तेने रूज लावा माँ हडदर फाइदाकारक शाबित थईू छे मित्रो आमबा हडदर नी वाद करू तो ए सरीर माथी जेरी तत्वो ख्याचवानू पन काम करे छे तथा सरीर ने डिटोक्सी फाइद करवानू पन काम करे छे सरीर माँ सारा कोसो नी व्रुद्धी करवानू काम करे छे तथा रोग प्रतिकारक शक्ती वधारवानू काम करे छे तथा ताव सर्दी जेवी समस्यामाँ पन फाइदाकारक साबित थई सक्क्यू छे तो मित्रो अवे आपड़े वाद करशू तो लिली, हडदर, लीवर ने पन स्वस्त राखवानू काम करे छे अने जो त्यानों उप्योक करवा माँ आवे तो लीवर नी कार्यक सम्ता माँ पन वधारो थाए छे अने ए आपड़ा लीवर माटे पन फाइदाकारक छे मित्रो काया लोकोए हडदर नू शेवन न करवू जोईए तो मित्रो जे घर्भवती मैलाओ छे एमने डौक्टर नी सला लाईने ज लीली हडदर नू शेवन करवू जोईए जे घर्भवती मैलाओ छे जे सगर्भा मैलाओ छे एमने डौक्टर नी सला लाईने ज लीली हडदर नू शेवन करवू जोईए जे व्यक्ति नी सर्जरी थवानी होई ए व्यक्ति ये लीली हडदर नू शेवन करवानू नती अन्ने आगड की दू ए प्रमाण मित्रो डायाबीटिस ना दर्दी होई सावधानी साथे त्यानू शेवन करवू जोईए जोके त्यानू जो वधू प्रमाण मा लेवाम आवे तो ए ब्लड सुगर ने गटाड चे माटे डायाबीटिस ना दर्दी होई येमने डायाबीटिस था होई येमने डॉक्टर नी सला लईने ज अड़दर नू शेवन करवानू रहे चे हडदर ना वधू पड़ता उप्यूक थी कोई पन वस्तु आपणे लईये तो ये बद्दी वस्तु मापसर माद लेवानी चे कोई पन वस्तु जो वधारे पड़ती उप्यूक करवाम आवे तो एना थी नुक्सान पन थाई चे हड़दर नी वधू पड़ता उप्यूक थी पेटमा गर्मी थाई सके छे चक्कर आवी सके छे उल्टी थाई सके छे अना कोई कोई क्वार जाड़ानी पन समस्या थाई सके छे माटे कोई पन वस्तु नो वधू पड़तो उप्योग न करवो जोईए जे लोकों ने पथरी चे ए लोकों ने हड़दर खावानी लीली हड़दर खावानी मनाई चे इतले एमने पन डॉक्टर नी सला लाइनेज एनू शेवन करवानू रहशे हड़दर नो स्वाद गरम चे आविस्तितीमा आ लोकों ये हड़दर ना वधू पड़ता शेवन थी दूर रहवू जोईए जे लोकों ने नाकमा थी लोई निकड़वानी फरियाद होए घड़िये जे लोकों ने नसकोरी फूटवानी समश्या होए ए मित्रो तमने मारो वीडियो सारो लागे होए तो लाइक अने शेर कर जो ठैंक्यू मित्रो झाल झाल